हलो दोस्तों क्याल चाला है आपके मैसल्फ सीय नितन राधपाल फैगिल्टी एट रुद्रा एजुकेशन एंड ट्रेनिंग होग जैसा की SCM के इंट्रोड़क्शन में हमने सिलेबस की बात की थी और सिलेबस को तीन पार्ट में डिवाइड किया था फस्ट वान इस था modern technique of costing की जो time to time पे costing में development और change ही जाते रहते हैं उनको consider करना second था decision making and existing costing technique marginal standard budget इस तरह की बाते हम करेंगे second part में और third हमारा था दोस्तों operation research operation research का मतलब जिसके अंदर हम statics technique का यूज करके mathematics technique का यूज करके अपने costing को minimize करेंगे अपनी cost को manage करेंगे तो दोस्तों आज SCM के first lecture में हम अपना जो third part है operation research वाला जिसकी छोटी सी जलक आपने group 2 के operation management chapter में भी देख रखी है वहाँ पर भी आपने course में देख रखी है लेकिन यह final level है यहाँ पर हमें detail में पढ़ना है introduction में मनें आपको chapter के बारे में बताया था assignment transportation linear programming learning curve यह सारे हमने पढ़ सी पिम देखे थे तो एके करके हमें यहाँ पर दोस्तों detail में आपके साथ discuss करना है आज हम जो chapter आपके साथ start कर रहे है उसका नाम है दोस्तों assignment लिखेंगे मेरे साथ बहुत detail में दोस्तों discuss करना है कि assignment क्या होता है क्या इसके अंदर पढ़ना है तो एक तो बात clear है कि यह एक operation research statics technique है जिसका use करके हम अपने costing को minimize करेंगे costing को manage करेंगे management technique का use किया जाएगा अपनी costing को minimize करने के लिए लेकिन कब कैसे किस situation में इसी बात के लिए हमें इस chapter को दोस्तों पढ़ना पड़ेगा तो आईए दोस्तों इस assignment technique के अंदर मैं आपको जादू सबसे पहला topic क्योंकि मेरा जो पढ़ाने का तरीक है वो यही है पहले each and every topic and concept discuss करना फिर अपने एक्जामपल और अपने कोशन कराना देन सीम में इंशी रूट के study material को complete solve परवाना जिससे की बच्चे का कोई भी topic रहना जाए और exam आपका अच्छे से complete हो सबसे पहले दोस्तों में आपर discuss करेंगे basic basic का मतलब इस assignment technique के बारे में understanding develop करेंगे कि यह technique किस situation में use होती है और इसका use करने से हमें क्या result मिलेगा क्या output होगा उसकी बात होगी जब यह basic topic दोस्तों खतम हो जाएगा तो दूसरा point हम आपके साथ discuss करेंगे दोस्तों दूसरा point हम आपके साथ discuss करेंगे जिसका नाम होगा minimization problem जब यह minimization problem topic हमारा खतम हो जाएगा थर्ड topic हम आपके साथ discuss करेंगे थर्ड topic हम आपके साथ discuss करेंगे that is a balance problem then fourth topic हम आपके साथ discuss करेंगे जिसका नाम होगा restricted cell जब यह restricted cell topic हमारा खतम हो जाएगा तो fifth topic हम आपके साथ discuss करेंगे maximization problem बाकी इन main topic के अंदर सब heading जितने भी होंगे वो time to time discuss करते रहेंगे समझते रहेंगे और जिस दिन हमारा यह chapter खतम होगा आप देखेंगे institute का एक एक कोशन हमने solve कर लिया होगा past year examination each and everything बाजार में जितने कोशन है each and every level को हम cover करके दोस्तों यहां पर चलेंगे तो आईए दोस्तों assignment के first topic से start करते हैं basic जैसे कि आपको पता है कि assignment एक statics technique है तो इस statics technique के अंदर हम क्या करेंगे हमें कैसे information देर कियोंगी तो वो एक बार मैं background आपका clear कर देता हूँ तो दोस्तों होता क्या है कोई मालो company है या कोई factory है जिसके अंदर एक से ज़्यादा काम है और एक से ज़्यादा worker है सभी worker सभी काम को कर सकते हैं लेकिन काम को करने की जो cost है वो different different है दोस्तों तो ऐसे case में हमें ये decide करना होता है कि कौन सा काम किस worker से कराएं जिससे कि हमारे काम भी complete हो जाएं worker भी बीजी हो जाएं और सभी काम को काम का मतलब jobs और सभी jobs को complete करने की जो cost है दोस्तों वो कम से कम आए minimum से minimum आए तो इसके अंदर क्या होगा basic के अंदर मैं आपको बतायता हूँ basic के अंदर simple क्या होगा इन लिखेंगे आप मेरे साथ इन assignment problem in assignment problem we have we have more than one job and workers in assignment problem we have more than one jobs and workers हमें assignment problem में एक से ज्यादा workers और एक से ज्यादा job दे रखी होंगी and the cost of job and the cost of job is always different and the cost of job is always different of all workers यह क्या मतलब है सुनों कहता है इन assignment problem हमारे पास एक से ज्यादा जॉब होंगी एक से ज्यादा वर्कर्स होंगे और जो जूब की कोस्ट होगी जूब को करने की जो कोस्ट होगी वो हमेशे डिफरेंट होगी सभी वर्कर की अगर मालो सभी वर्कर की कोस्ट काम करने की सेम है तो वहाँ पर दो decision making का कोई मतलब भी नहीं है न वर्कर की काम करने की कोस्ट अगर डिफरेंट होगी देन हमें डिसाइड करना होगा कि कौन सा काम किस वर्कर से कराएं जिससे की हमारा काम भी खतम हो जाए और टोटल कोस्ट कम से कम आए तो हम क्या करेंगे देखो जीस के बाद मैं आपको बताता हूँ Under Assignment Technique Under Assignment Technique अराम से लिखते जाएं पूरा चेप्टर अराम से समझेंगे लिखेंगे Under Assignment Technique जो jobs होंगी, jobs are allotted to workers, jobs worker को allot की जाएंगी in such a way, in such a way, so that, so that the overall cost, the overall cost of, the overall cost of all jobs, will be minimum, हम इस तरीके से jobs का allocation worker के बीच में करेंगे, जिससे कि हमारी जो overall cost है, वो कम से कम आई, overall cost कम से कम आई, अब यह कैसा होगा, मैं आपको बताता हूँ, in exam question, in exam question, the jobs and workers, the jobs and workers are given in matrix form, अब यह matrix क्या होती है, यह भी हमें समझना है बड़े जहां से, देखेगा, सरी जो matrix होती है, यह हमेशा combination होती है, row and column, matrix हमेशा combination of row and columns, ठीक है, row and column के combination को matrix कहते हैं, और किस तरीके से हमें problem दी हुई होगी, वो मैं आपके साथ दोस्तों discuss कर लेता हूँ, यह देखेगा, जैसे row और column से मिलके matrix बनने जा रही है, जैसे कि माल लो तीन row हैं, first row, second row, यह होगए row one, यह होगए row two, जो horizontal है, that ही यह row है, यह होगए row three, और यह जो vertical है, यह column है, तीन ही column है माल लो, c1, c2, c3, तो row और column से मिलकर बनती हैं दोस्तों, matrix, और row column के बाद जो box बन के आता है, box, उसे हम कहते है, cell, और इसे denote करते है, c11, इसे c12, c13, c11 का मतलब यह first row, और first column है, c12 का मतलब first row, second column ऐसे c21 होगा, c22 होगा, c23 होगा, लिखेंगे tension लाले, फिर c होगा, 31 आप भी बताएं, फिर c होगा, 32, फिर होगा, c33, इस तरीके से, यह एक matrix बन गई, अब क्या होगा, मैं आपको दाता हूँ, इससे हम denote करते हैं, cij, cij, c का मतलब होता है, मैं आपको दिखाता हूँ, here, c equal to cell, cell, और i का मतलब है, row, number of row, ठीक है ना, number of row, और j का मतलब है, number of column, इस तरीके से, आप अपने पूरी problem को समझेंगे, matrix की form में हमें दे रखी होगी, जैसे एक example से, मैं अगर आपसे बात करूँ, भई, माल लो कहता है कि हमारे पास तीन jobs हैं, और तीन ही माल लो worker हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है, माल लेते हैं, worker हमारे पास one है, यह हो गया worker one, worker two, worker three, तीन ही माल लो job हैं, यह job one, यह job two, job three, माल लो worker one कहता है कि मैं job one को पचास रुपे में कर दूँगा, cost दे रखी है, job two को 80 में करूँगा, और इसे 70 में कर दूँगा, ऐसी worker two भी अपनी quotation देगा, कि भाई है मैं इसे 40 में कर दूँगा, इसे 90 में करूँगा, इसे मैं 65 में कर दूँगा, ऐसी worker three भी अपनी कोई quotation दे देगा, कि भाई है मैं इसे 35 में कर दूँगा, इसे मैं 70 में कर दूँगा, इसे मैं for example 50 में कर दूँगा ये information हमें worker और jobs के बारे में दे दी और cell के अंदर जो amount लिखा हुआ है वो है cost job को complete करने की cost by the particular worker अब हमें इस तरीके से assignment problem matrix की form में दे रखी होगी जिसके अंदर jobs का भी पता होगा workers का भी पता होगा workers particular job को कितने रुपे में complete करेगा ये भी पता होगा अब हमें finally सीखना क्या है हमें ये सीखना है कि कौन सी job किस worker को allocate की जाए जिससे कि सारी job भी complete हो जाए worker भी बीजी हो जाए और लगने वाली cost हमारी कम से कम आए लगने वाली cost हमारी कम से कम आए यही हमने सीखना है दोस्तों किसके अंदर assignment technique के अंदर अब हम बात करेंगे basic के बाद कि ये सारा काम करेंगे कैसे तो आईए दोस्तों basic के बाद point number two discuss करते हैं जिसका नाम है minimization problem minimization problem minimization problem का मतलब होता है कि हमारे question में जो भी information दे रखी है उसको हम इस तरीके से solve करेंगे जिससे की result minimum से minimum आए जैसे minimization problem the objective of such problem is always is always minimize the cost हो सकती है कि या loss हो सकता है मतलब कोई भी ऐसी information time हो सकता है मतलब कोई भी ऐसी information जिसके कम होने से benefit हो वही हमारी minimization problem का क्या होगा objective होगा जैसे minimization problem के अंदर हमें या तो cost की information देर की होगी या loss की information देर की होगी या time की information देर की होगी कोई दिक्कत नहीं है का की अंदर है अंदर मिनिमिजाशिशिशन पूल्म अंदर मिनिमिजाशिशन पूल्म र playoffs रगे रगे लिए रगे विए लुपर या लॉस या फिर टाइम या ऐसी कोई अधर चीज जिसके मिनिमाइज करने से हमें क्या हो बैनिफिट हो अब बात यह आती है कि भाईया इस मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम को सॉल्व कैसे करेंगे कि हमें जो जोब दे रखी है और हमें जो वर्कर दे रखे हैं उनका कैसे करेंगे तो मैं आपको बताता हूं देखेगा किसी भी मिनिमाइजेशन प्रॉब्लम को असाइन्मेंट टेकनीक से सॉल्व करते समय यह बात हमेशा ध्यान रखना कि क्या-क्या स्टेप फोलो करने है और वो स्टेप किस सिच्वेशन में फोलो होंगे तो मैं बताता हो सिंपल सी बात है यहाँ पर लिखेंगे स्टेप्स इन वोल्ड इन असाइन्मेंट टेकनीक क्या स्टेप है मैं आपको दिखायता हूँ अराम से बिल्कुल एक-एक स्टेप को अपलाई भी करेंगे और समझेंगे देखिएगा स्टेप्स इन वोल्ड इन असाइन्मेंट टेकनीक क्या क्या हम करते जाएं जिससे की जो जॉब्स हैं और जो वर्कर हैं जॉब्स का वर्कर के बीच में अलोकेशन भी हो जाए और हमारी कोस्ट मिनिममम से मिनिममम आए तो दोस्तों टोटल इसके अंदर चार स्टेप हैं और वो चार स्टेप कौन से मैं एक करके आपके सामने डिसकस करता हूं स्टेप वन दोस्तों स्टेप वन है सबसे पहले रो ओप्रेशन रो ओप्रेशन यह रो ओप्रेशन क्या है जी अराम से बिल्कुर समझेंगे लिखेंगे फिर एक्जामपल पे अप्लाई करके देन आगे बढ़ेंगे अब हम क्या कर रहे हैं वो जो number of jobs और number of worker दे रखे हैं उनके उपर assignment technique अप्लाई करके उसके उपर assignment technique के step अप्लाई करके allocation सीखने जा रहे हैं और एक बात और यह technique जो assignment technique है allocation आपको provide करेगी वो हमेशा best allocation होगा अगर आप इसके step को follow करते हैं best allocation का मतलब इसके अलावा आप कैसे भी job का allocation करके देख लेना आपकी cost ज्यादा से ज्यादा आएगी बस assignment technique के अंदर जो allocation आएगा उसके उपर जो cost होगी वो हमेशा कम से कम होगी दोस्तों अब यह row operation क्या होगा सुनो भाई आपको question में क्या होगा रो भी दे रखे होंगे मतलब jobs और worker दे रखे होंगे row or column की form में और उससे related cost आपको दे रखी होगी तो row operation क्या करेंगे सबसे पहले जितनी भी आपके पास row है row operation में आप क्या करेंगे हर row में से minimum value select करेंगे और उसी row में से उसे minus कर देंगे देखो row operation में क्या करना है पहले लिख लो फिर उसको example पर apply कर लेंगे under row operation पहले लिखेंगे जूरूर क्योंकि exam time में जो आप लिखते हैं आज वही चीजे आपके साथ रहती हैं बताई हुई चीजें बोली हुई चीजें की life बहुत कम होती है लेकिन लिखी हुई चीजों की life हमेशा ज़ादा होती है तो आप लिखेंगे मेरे साथ under row operation under row operation we select minimum value under row operation we select minimum value from each row and deduct it और उसको minus करेंगे and minus it from all value of that row one by one कैसे अभी देखेंगे one by one आप क्या करेंगे हर row में से minimum value उठाई और उसको minus कर दिया complete पूरी की पूरी entire row में से उसको क्या कर दिया minus कर दिया और ये काम ये जो row operation है इसको आप repeat करेंगे repeat row operation till last row जितनी भी row है सभी के उपर ये आप row operation अपलाई करेंगे क्या करना है एक row में से minimum value पिक करनी है उसको minus कर देना है entire row की value में से अव एक example के साथ आपको मैं समझाता हूँ और इस example के उपर ही आपको चीजे भी दिखाता हूँ एक example मैं आपको note कराता हूँ देखेगा एक second दोस्तो एक example हम ले लेते हैं जो आपको help भी करें ये देखेगा हमारे पास मानलो एक matrix दे रही है ठीक है जी लिख लेता हूँ मैं फिकर भी आपको note डाउन करायता हूँ उसके अंदर मानलो तीन रो है तीन ही मानलो कोलम है ठीक है जी अब इसके बाद यहाँ पर मानलो हमें जो भी या वरकर जो भी दे रखे हैं ठीक है यहाँ पर हमें जो वरकर है और यहाँ पर हमें जॉब्स है यह 1 हो गया, यह 2 हो गया, यह 3, job 1, job 2, job 3, worker 1, worker 2, worker 3 costing मानलो 100 है, 85 है, 70 है, 50 है, 70 है यह पहले आप note कर ले फिर देन करते हैं यहाँ पर भी 110 है, यह 120 है और यह 130 है ठीक है जी, यह मैंने एक्जामपल यहां से note down कर लिया आप भी इसको note down करें अब यह information एक एक्जामपल में given है कि worker job को complete करेंगे at different different cost अब मुझे क्या करना है, step 1 इसके ओपर apply करना है दोस्तों जिसका नाम है row operation और बहुत सारी चीज़े भी हम आगे पढ़ेंगे balance problem क्या होती है, unbalance problem क्या होती है restricted cell क्या होता है बहुत सारी बाते हैं वो time लगेगा दो से तीन class में यह chapter complete होगा आज इसकी first class है तो इसको अराम अराम से अराम अराम से पढ़ते जाएं और चीज़ों को note down भी करते जाएं अब इसके बाद row operation में मैंने क्या सिखाया row operation में मैंने यह सिखाया कि हर row में से minimum value को pick करना है और entire row में से उसे minus कर देना है तो देखेगा row operation आप खुद करें भाई first row में से minimum value क्या है 70 तो 100 में से 70 जाएगा तो क्या आएगा भाई 30 second में 85 में से 70 जाएगा तो क्या आएगा 15 और यहाँ पर 0 70 में से 70 गई 0 इसके बाद minimum क्या है 50 है तो 50 में से 50 जीरो दन उसके बाद 70 में से 50 20 इसके बाद 110 में से 110 में से 50 गया 60 तो इस तरीके से आप देख सकते हैं भाई थर्ड में minimum क्या है 120, 110, 110 वाली जगा 0 और 120 में से 110 तो 10 रह जगा है यहाँ पर और 130 में से अगर 120 आप माइनस करेंगे 110 तो यहाँ पर आएगा 20 तो दिस इस दा row operation row operation कहा है बहुत सिंपल example आपके सामने है row operation कहता है हर row में से minimum value पिक करो और entire row की सभी value में से क्या कर दो माइनस कर दो चलो जी row operation आपने इसी के लिए अब इसके बाद step 2 step 2 कहा है जी step 2 का नाम है column operation column operation जिस तरीके से आपने रोका हो operation किया इस तरीके से column operation बोलेंगे इसे column reduction या row reduction भी बोलते हैं या operation बात एक ही है time to time पे जब chapter complete होगा हम सारी time से सारे concept से detail में discuss करके अपने आप समझ लेंगे अब column operation क्या सिंपल रो operation करने के बाद हमारे पास जो matrix आएगी हम उसके ओपर apply करेंगे column operation उसके ओपर हम apply करेंगे column operation ठीक है जी हम उसके ओपर apply करते हैं कोई दिक्कत नहीं है तो column operation सबसे पहले सबसे पहले ये apply होगा कैसे होगा बात की बात है apply होगा किसके ओपर apply on matrix जो आई है हमारे पास after row operation पहले बात clear है row operation करने के बाद जो matrix आपके पास आई है that is a heavily matrix यह जो आप देख रहे हैं दोस्तो इस matrix के ओपर आपको column operation apply करना है yes same row operation की तरह हर column में से minimum value को pick करना है और उसको सभी column की value में से minus कर देना है तो हम क्या करेंगे we select minimum value from each column ठीक है न and minus it बोलो या deducted बोलो बात एक ही है and deducted बही देखो मैं पहले से भी type करके रख सकता हूँ लेकिन मेरा मानना है कि जब तक आप खुद नहीं लिखेंगे तब तक आपको बिलकुल भी चीजे समझ नहीं आएंगी और लास्ट टाइम में रिवीजन तभी असाइन होता है जब आप सारी चीजे खुद अपनी कोपी पे लिखते हैं नोट्स बनाते है वी सेलेक्ट मिनिमम वैल्यू फ्रॉम एच रो एंड डिड़क्ट इट फ्रॉम ओल वैल्यू ओफ बैट कोलम और ये काम आप तब तक करते रहेंगे जब तक लास्ट कोलम ना जाए रिपीट कोलम ओप्रेशन रिपीट कोलम ओप्रेशन तिल लास्ट कोलम ठीक है जी अब इसके बाद हम देखते हैं ये कोलम ओप्रेशन कैसे होगा देखेगा मैट्रिक्स जो मैट्रिक्स जो रो ओप्रेशन के बाद आई है उसके उपर हम जलते हैं कोलम ओप्रेशन अप्लाई करने ये मैट्रिक्स जी हमारे पास येस पहला कोलम में मिनिमम क्या है जीरो जीरो को पर्टिकुलर कोलम की सारी वैल्यू में से माइनस करेंगे बिश्फटिक्ट लुइन सेम गुंप थर्टी जीरो जीरो तो हम लिख दें थर्टी जीरो जीरो यहां पर भी ठर्टी जीरो डिक्क्त नहीं है अब इसके बाद second वाले में minimum है 10 मैं फिर भी आपको देख लेता हूँ column operation आप मेरे साथ देखेंगे second वाले में minimum है 10 15 में से 10 minus करें यहाँ पर 5 आ जाएगा 20 में से 10 10 आ जाएगा यहाँ पर आ जाएगा 0 इसके बाद last में 0 में से 0 को सम में से minus करेंगे result सेम होगा 0, 60, 20 0, 60, 20 0, 60, 20 यह हो गया जी 0, 60, 20 एज़िटी सेम यह हो गया जी column operation यह क्या हो गया column operation का मतलब पहली बात column operation हम apply करेंगे ऐसी matrix पे जो row operation के बाद आएगी करेंगे कैसे हर column में से minimum value को pick करना है और उसको entire particular column की all value में से क्या कर देना है deduct कर देना है अब इसके बाद जो matrix आएगी यह है matrix after column operation that is a reduced matrix बोलते हैं reduced matrix चलो जी दो step आपने सीख लिए अब इसके बाद step three step three है जी optimality test optimal या optimality test या आप पो देख रहा है optimality test का क्या मतलब है यह आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा पहले बर मैं matrix जो आएगी उसे लिख लेता हूँ तीस पान्थ जीरो तीस पान्थ जीरो पहले मैं लिख लेता हूँ जीरो दस साथ जीरो दस साथ जीरो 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 ट्वन्टी ठीक है ना जीरो जीरो ट्वन्टी अब यह optimality test क्या है अब मेरी बास सुनें आपने row operation किया आपने column operation किया अब step 3 में हम यह चेक करेंगे कि यह जो matrix after column operation आई है क्या यह final assignment करने के लिए क्या यह final job का allocation करने के लिए optimum है भी या नहीं भी अब optimum हो भी सकती है optimum नहीं भी हो सकती यह पता कैसे लगेगा वो भी देखेंगे आप ऐसे समझे कि कि किसी patient का doctor ने operation करना है लेकिन doctor तब तक operation नहीं करता है जब तक patient operation करने के लाइक ना हो मैं उसका blood check करता है blood पूरा है या नहीं है हमने step number three में क्या करना है optimality test करना है optimality test का मतलब क्या जो row operation के बाद matrix आई है क्या जो row operation एंड column operation के बाद matrix आई है वो final job का allocation करने के लिए final assignment करने के लिए optimum है या नहीं है अब इसका result या तो optimum होगा तो हम step four पे चले जाएंगे final assignment और अगर optimum नहीं होगा तो इसे optimum बनाएंगे वो कैसे बनाते हैं वो बात की बात है पहले आईए हम ये सीखते हैं कि भाईया optimality test करते कैसे हैं तो मेरी बात सुनेंगे बड़े ध्यान से पहले समझ ले सुनने फिर लिखवाता हूँ सर optimality test में आप क्या करेंगे आप straight line का use करेंगे straight line का वो line horizontal भी हो सकती है वो line vertical भी हो सकती है straight line का use करेंगे चरो में या कोलम में straight line का आप use करेंगे और line का use line का प्रयोग इस तरीके से करेंगे जिससे कि सारी कि सारी zero matrix की cover हो जाए तो सर इसमें तो कोई tough चीजी नहीं है तीन line एकी तो zero cover हो जाएगी नहीं याँ पर थोड़ा सा ध्यान देना है हम को इस matrix के ओपर जो straight line यूज करनी है वो इस तरीके से use करनी है कि line भी कम से कम हो और zero सारी cover कर दे माल लो मैंने Mr. A को का कि भाईया यहाँ पर मुझे line खीच के बिताओ कम से कम कितनी line हो में तुम सारी zero cover कर दोगे line या तो horizontal होगी या vertical होगी triangle line नहीं हो सकती तिर्ची line नहीं हो सकती तो किसी ने कहा मैं दो में कर दूँगा किसी ने कहा मैं तीन में कर दूँगा तो दो वाला सही है मतलब optimality test करने के लिए आपको इस तरीके से line का use करना है प्रयोग करना है कि आपकी lines भी कम से कम use हो और zero भी सारी cover हो जाएं देखो तो सबसे पहले जहां पर सबसे ज़्यादा zero है पहले line वहीं खीज दो अब column one तो मैंने याँ पर column one में पहली खीज दी क्या कोई रास्ता है कि इस matrix इस सारी zero को cover करने के लिए आप दो line का प्रयोग करें impossible है दो lineों में सारी zero cover करना बिलकुल ना मुम्किन है आप करके देख लो आपको किसी भी हलात में तीन line तो चाहिए होंगी तीन lineों से कम यहाँ पर आप zero को cover नहीं कर सकते तो minimum number of line जो इस matrix के अंदर zero को cover करने के लिए चाहिए वो कम से कम कितनी चाहिए तीन अब optimality test में आपको क्या करना है आपको straight line का use करना है सारी zero को cover करने के लिए और वो straight line कम से कम होनी चाहिए लिखेंगे आप मेरे साथ आप मेरे साथ लिखेंगे देखेगा पहले आप लिखेंगे यहाँ पर तीन से कम में नहीं हो सकता use straight line use straight lines over a row या column two cover maximum zero आपको बिल्कुल straight line का use करना है चाहिए वो vertical होगी चाहिए वो horizontal होगी row के उपर और column के उपर maximum zero को cover करती हुई straight lines का use करना है इसके बाद आपको cover करना है all zeros ठीक है आपको cover करना है all zeros of the reduced matrix reduced matrix का मतलब ऐसी matrix जो column operation के बाद आई है of the लिकलो फिर समझते है reduced matrix cover all zeros of the reduced matrix by using by using lines in such a way that minimum lines number of lines will be used आपको भया इस तरीके से सारी zero को cover भी कर देना है और कम से कम लाइनों का प्रियोग करना है कम से कम लाइनों का यूज करना है जैसे इस matrix के अंदर आप कितना भी कम से कम कर ले तीन लाइनों से कम में आप cover नहीं कर सकते तो तीन ही लाइनों में cover होगा दो में cover नहीं हो सकती है zero क्योंकि जो line होगी जो straight line होगी या तो वो horizontal होगी या vertical होगी ठीक है अब इसके बाद यह matrix जो हमें दे रखी है जहां पर तीन job है तीन worker है एक word होता है जिसका नाम होता है matrix order matrix order matrix order का मतलब यह three into three का order है three into three का मतलब इस matrix में तीन row है और तीन column है अब इसके बाद आपने minimum number of line अब वो number of line कितनी है मेरे इस example में तीन line है तीन फिर आपको यह करने के बाद चेक करना होगा कि क्या वो जो minimum number of line है जो आपने use करी है वो equal है number of row है कोलम के जैसे तीन लाइने खीची और तीन ही row है अगर yes तो that means आपकी जो यह matrix है यह optimum है आप step number four पे जा सकते है और आपकी जो line है आपने draw की है जो minimum number of line आपने लिए है अगर मान लो जैसे matrix के अंदर तीन कोलम है तीन row है तो तीन का order है और दो line हो में ही सारी zero cover हो जाती तो number of line less than matrix order है तो that means यह matrix optimum नहीं है इसे improve किया जाएगा improve कैसे किया जाएगा बात की बात है लेकिन यह line है खीचने के बाद आप compare करेंगे हम compare करेंगे ठीक है जी straight line है खीचने के बाद we compare we compare number of lines with matrix order with matrix order matrix order का मतलब जहां पर तीन रो तीन कोलो में थ्री का order है देखो lines matrix के order से कभी जादा नहीं हो सकती भाई सीधी सीधी भी चार खीचों के तब भी चार अगर रो चार कोलो में तो चार से जादा line तो नहीं हो सकती कम हो सकती है we compare number of lines with matrix order number a if number of lines if number of lines are equal to matrix order अगर number of lines matrix order के बराबर है then then matrix then reduce matrix जो column operation के बाद आई है then reduce matrix is optimum and ready for final assignment और यह final assignment के लिए बिल्कुल तियार है step number four के लिए अब आप को गे सर यह number of line matrix order के equal तो मैं हमेशा ही बना दूआ नहीं आपको optimality test के अंदर zero को cover करने के लिए यह कोशिश करनी है कि कम से कम लाइनों का यूज करके सारी zero cover करें then उसके बाद number of lines को फिर matrix order से compare करें अगर कम से कम line यूज करने के बाद भी वो number of line matrix order के बराबर आ रही है तो that means वो optimum है जैसे हमारे example में तीन line से कम आप cover नहीं कर सकते सभी zero को तो वहाँ पर final assignment के लिए optimum है लेकिन ज्यादा तो नहीं हो सकती line लेकिन कम हो सकती है if if number of lines if number of lines are less than अगर number of lines कम है matrix order से matrix order बाद मनलब row or column की counting then then reduce matrix जो है जो column operation के बाद आई है is not optimum is not optimum का मतलब दाट इज improvement is required improvement will required थीक है ना इसका मतलब यहां पर improvement की जरूरत है final assignment पर जाने से पहले उसके अंदर कुछ हम changes करेंगे कुछ improvement करेंगे उसे final assignment और optimum बनाएंगे final assignment के लिए ready करेंगे optimum बनाएंगे तब ही जाके हम step 4 पर जाएंगे तो step 4 में हम तब ही जाएंगे जब number of lines matrix order के बराबर होंगी और वो number of lines इस तरीके से खीची जाएंगी कि कम से कम lineों का प्रयोग करके सारी जीरो cover की जाएं जैसा कि हमारे इस example में matrix order भी 3 का है और lines भी 3 की है अब हम चलते हैं अपने step 4 पे अच्छा अगर यह lines कम होंगी तो कैसे improvement करते हैं वो अभी पढ़ाना बाकी है अब tension ना ले तीन क्लासे लगेंगी यह भी first class है step 4 step 4 आएगा final assignment लेकिन जो matrix optimality test में optimum निकलाएगी वो step 4 final assignment में आ जाएगी अब final assignment करते कैसे हैं यह आपको समझ रहा है final assignment करते कैसे हैं यह आपको बड़े ध्यान से समझ रहा है तो जो भी matrix पहले optimum हुई है उसको एज़ी जी लिख ले भाई क्या है जी 30-0-0 लिख लेता हूँ मैं 30-0-0 ठीक है इसके बाद इसके बाद जो figure है उससे भी लिख लेते हैं एक बार आप भी note कर लें 5-10-0 5-10-0 ओके 5-10-0 फिर final assignment भी सिखाएंगे 5-10-0 के बाद 0-60-20 0-60-20 0-60-20 अब मुझे करना है जी final assignment अब final assignment कैसे करता है पहले मेरे बाद सुन ले आप जब final assignment करने जाएंगे आप start करेंगे row से start from first row final assignment करना शुरू करें जैसे कि आपने पहली row में देखा एक ही zero है वहाँ पर तो आप उस particular cell पे job allocate कर देंगे जैसे यहाँ पर एक ही zero है तो मैंने आपर box बनाया job allocate कर दी इसका मतलब यह है कि worker one job three के लिए select हो चुका है अब अगर इस row में एक से ज़्यादा zero होती तो मैं उसे hold पे कर देता बेटा अभी तो रुख जा क्योंकि एक से ज़्यादा zero होने का मतलब है वो worker दो काम विदाउट एक्स्टा कोस्ट कर सकता है लेकिन अगर कोई person एक ही काम विदाउट एक्स्टा कोस्ट कर सकता है तो हम उसको सबसे पहले वही allocate कर देंगे तो start from first row अगर किसी row में पहली row में 1-0 है तो allotment वहीं पर कर दो एक से ज्यादा है तो hold करके second row में आ जाओ फिर second row में check करो एक 0 है या एक से ज्यादा है? एक है तो allotment उसी समय 190 ज्यादा ज्यादा दी रो है तो अभी hold कर दो और इसके बाद जहां पर एक 0 होगी, वहां पर अलोटमेंट होगी, अब अलोटमेंट होते ही उस RAW और कॉलमम में जितनी भी कोर्सपॉंणिंग फिगिर हैं, उस सब को कट कर दो, बाकिस सारी 0 कट कर दो जैसे इस जी रो में इस 0 के कोर्सपोंणिंग इस RAW में कोई भी यह चोड़ दो इसके कोर्सपोंडिंग यह कट हो जाएगी कि यहां पर कुछ नहीं है ठर्ड में फिर एक है यहलोट हो गई कहने का मतलब कैसे होगा कि पहले आप रोसे स्टार्ट करेंगा अब जैसे मेरे यहां तो जोब एलोकट होगी अगर यह रोग खतम हो जाता फिर कोलम से स्टार्ट करते हैं सिंपल सा एक ही तरीका है फाइनल असाइन्मेंट का रो से स्टार्ट कर लेना चेक करना रो में एक जीरो है या एक से जादा है एक है तो लोटमेंट तुरंद कर दो एक से जादा है तो लब है कि वो पर्टिकुलर वर्कर दो जोब को विदाउट एनी एक्स्टा कोश्ट कर सकता है यह आपको देखना है रो होने के बाद फिर कोई जोब अलोकेट हो नहीं बचिया तो कॉलम से सब्सक्राइब कर दो इस तरीके से आपको करते रहना है और लास्ट में आकर आपकी जोब अलोकेट हो जाएगी जैसे हमारे यह आपर वर्कर वन, वर्कर टू, वर्कर थ्री और ओरिजिनल में जो फिगर थी उसको वहाँ से उठालो आप अपनी कोपी भी देख सकते हैं ओरिजिनल मेट्रिक्स में जो फिगर थी वर्कर वन जोब 3 70 वर्कर टू जोब 1 50 वर्कर टू जोब 2 कितना जोब 2 हाँ 120 अब तीनों की तीनों वर्कर भी बीजी और कोस्टिंग जब आप इसका टोटल करेंगे तो 120, 120, 240 टोटल कोस्ट टोटल कोस्ट 240 कर ले इसके इसके इलावा आप कुछ भी कर ले आप इससे कम कोस्ट नहीं ला सकते 240 मिनिमम है इससे कम आप नहीं ला सकते लेकिन ये सारा हुआ कैसे तो लिखो जी इस बात को लिख ले ये फाइनल असाइनमेंट हुआ कैसे तो लिखेंगे मेरे साथ start from first row यह हम क्या लिख रहे हैं final assignment लिख रहे हैं अगर वहाँ पर एक ही 0 है if there is a single 0 अगर वहाँ पर एक ही 0 है then assign the job then assign the job लिखना बहुत जरूरी है क्योंकि last time में लिखी हुई बाते ही काम आपके आएंगी अब एक 0 है आपने job को assign कर दिया and assign the job at that cell ठीक है जी मैंने वहाँ पर उसे उस cell को assign कर दिया जी कैसे assign किया by using by using scare box ठीक है ना इस तरीके से आपने बनाया था भी उपर तो इस तरीके से आप उसको particular cell को जो क्या कर देंगे allocate कर देंगे ठीक है जी allocate कर देंगे लेकिन अगर जीरो एक से जाद है अगर जीरो एक से जाद है आपको क्या करना है start from first row अगर वहाँ पर एक जीरो है then assign the job at that cell by using scare box ठीक है जी and जितनी भी corresponding and corresponding zeros of row and column जितनी भी corresponding zero होंगी उस job achievement के corresponding जितनी bी zero होंगी वह सारी की सारी आप cancels करेंगे are cancelled जैसे हमने करीजी second Кार्बर के बार, लेकिन if if there are more than one zero if there are more than one zero then hold it तो हम उसे अभी hold कर देंगे बाद में देखा जाएगा भी then hold it and move into next row और next row पे move कर जाएगे ठीक है ना और next row पे हम move कर जाएगे जब ये row खतम हो जाएगी then start from first column when rows are completed when rows are completed और जो अभी आपकी बची हुई है then start from first column simple तो फिर first column से start हो जाएगा फिर भाई देखना होगा single zero है allotment कर दो एक से ज़्यादा zero है तो hold पे डालके next column पे move कर जाओ जब आप सारी row को one by one सारे column को one by one करेंगे आपकी सारी की सारी job allocate हो जाएगी सारी की सारी job आपकी allocate हो जाएगी तो दोस्तो हमने अभी तक क्या पढ़ा हमने पढ़ा assignment technique को apply करने के लिए चार step होंगे step one row operation step two column operation step three optimality test step four step four final assignment लेकिन एक बात बहुत simple है कि ये चार जो step है assignment technique के ये simple way में मैंने आपको बता दिये अब इसके बाद अगर matrix optimum नहीं होगी तो improvement कैसे करेंगे वो भी सीखना बाकी है फिर एक point आता है कि अभी तक हमारे example में job और worker दोनों equal थे इसे बोलते हैं balance problem अगर ये equal ना होते job ज़ादा होती है worker ज़ादा होते उसे बोलते है unbalance problem बलब number of row और number of column equal नहीं है तो ऐसी situation को कैसे solve करेंगे ये भी सीखना है कहने का मतलब अभी तक हम एक assignment में basic सीख चुके हैं next class में हम सीखेंगे unbalance problem, balance problem, maximization problem और matrix को improve कैसे करते हैं अगर number of lines matrix order से कम आ जाएं ये सारी बाते अभी next class में सीखना बाकी है दो class और लगेंगे assignment chapter में ये आपका खतम हो जाएगा पहले हम अपने book के question करेंगे फिर हम अपने study material के question करेंगे then फिर हम move करेंगे दोस्तो next chapter पर